करिश्मा की बेटी की इस आदत से परिशान है करीना कपूर, देड़ डाली ये सला बलेवुड में बहनों की बात करें तो करीना कपूर और करीना कपूर का नाम सबसे पहले आता है दोनों एक दूसरे के बेहत करीब हैं और अक्सर क्वालिटी टाइम स्पेंड करती हुई नजर आती है यही नहीं करिश्मा के दोनों बच्चों समायरा और कियान के साथ भी करीना की अच्छी बॉंडिंग है टॉक शो दलवलाट लाइव शो में पहुंची करीना से जब पूछा गया कि वो खुद एक सूपर मॉम है ऐसे में वो करिश्मा को क्या सलहा देना चाहती है करीना ने कहा कि करिश्मा को वो लगातार बोलती है कि समायरा के ज़्यादा सोशल मीडिया पर रोक लगाएं करीना ने कहा मेरी बेहन की 14 साल की बेटी है वो ज्यादातर समय स्नेब्चेट और दूसरे सोशल मीडिया प्लेट form पर बिजी रहती है मैंने लोलो से कहा कि इसे कम करने की ज़रूरत है क्यूंकि सोशल मीडिया के चक्कर में आप घंटों एक ये जगह बैठे रहते हैं और उसी में बीजी रहते हैं ना आप किताबे पढ़ते हैं, ना बाहर की दुनिया के बारे में जानने की कोशिश करते हैं परिवार और दोस्तों के साथ समय बिताना कम हो जाता है सोशल मीडिया को लिमिट में यूज करने की जरूरत है इसके अलावा जब करीना से पूछा गया कि वो और सेप शाम का वक्त कैसे बिताते हैं करीना ने कहा कि मुझे लगता है कि हम दोनों ही बहुत सामाजिक हैं लेकिन हमें फिल्मी पार्टियां पसंद नहीं है वो आम और पर स्क्रीनिंग शोज में जाना पसंद नहीं करते क्यूंकि उसका कहना है कि जूट नहीं बोल सकते इसलिए सेप ऐसी जगों पर नहीं जाते हैं हम दोनों भले ही फिल्मी दुनिया से तालुक रखते हैं लेकिन यहां के बहुत कम लोग हैं जो हमारे दोस्त हैं करीना ने आगे कहा कि सेप को पढ़ने का बहुत शौक है तो हर शाम को वो ज़्यादतर किताबे पढ़ते रहते हैं हम डिनर आम और पर 7.30 से 8 बजे के बीच कर लेते हैं सेप से कोई भी बात करो तो उसका पहला रियक्शन होता है नहीं तब मैं कहती हूँ कि सेप तुम चाहते क्या हो क्या हमें हर कदम ठ्राय करके उठाना चाहिए उसका रियक्शन होता है नहीं